दोस्तों अभी अभी फिल्म देखी महाराजा, और ये कहना गलत नहीं होगा कि ये इस साल की इंडिया की सबसे बेस्ट फिल्म बन चुकी है अभी तक। 20 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने अभी तक 70 करोड़ की कमाई कर ली है बॉक्स ऑफिस पर, यानी कि अपने लागत से तीन गुने से भी ज़्यादा कमाई ये फिल्म कर चुकी है। क्यों? क्योंकि ये फिल्म है ही इतनी लाजवाब। फिल्म के मेन लीड है Vijay sethupathi, जिन्होंने इस फिल्म के अंदर बहुत ही बेहतरीन काम किया है और इसी के साथ साथ बाकी के अन्य कलाकारों ने भी अच्छा अभिनय किया है। और बात करूँ इस इस फिल्म की कहानी की, इस फिल्म की स्क्रीन प्ले की, डायरेक्शन की, वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। मतलब आपने ऐसा सिनेमा बहुत टाइम से नहीं देखा होगा। अगर आपने दृश्यम देखी है और जो आखिरी में सस्पेंस होता है दृश्यम के अंदर, वैसा ही कुछ सस्पेंस इस फिल्म के अंदर आपको देखने को मिलेगा। वो दृश्यम वाली वाइब आपको इस फिल्म के अंदर देखने को मिलेगी। कहीं कहीं जगह पर आपको ऐसा लगेगा कि फिल्म के अंदर आखिर चल क्या रहा है, कभी कुछ दिखा रहे, कभी कुछ दिखा रहे, कभी पास्ट, कभी प्रेजेंट, कभी कुछ, आप थोड़ा कंफ्यूज हो जाओगे। लेकिन एंड आते आते आपको सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा। जो आखिरी के 20 मिनट है वो इस फिल्म की जान है, उसमें कहानी पलटती है, कहानी एक करवट लेती है। इस फिल्म की कहानी घूमती है एक डस्टबिन के इर्द गिर्द। जी हाँ, आप भी बोल रहे होंगे भाई क्या फिल्म है यार, डस्टबिन कहाँ से आ गया। नाम है फिल्म का महाराजा, पोस्टर है बिल्कुल मास हीरो वाला, लेकिन ये फिल्म एक मास फिल्म नहीं है, ये फिल्म एक क्लास फिल्म है। नाम महाराजा है लेकिन फिल्म एक सिंपल सी फिल्म है। एक डस्टबिन खो जाता है, उस डस्टबिन को ढूंढना पड़ता है, लेकिन महज वो एक डस्टबिन नहीं है, उस डस्टबिन के के अंदर बहुत सारे राज दबे हुए हैं। ये बेसिकली एक रिवेंज स्टोरी है, बदले की कहानी है। कहीं कहीं पर मुझे लगा कि ये फिल्म दो घंटे बीस मिनट के बजाय अगर दो घंटे की होती तो ज़्यादा बेटर होती, ज़्यादा क्रिस्प होती। इसके अलावा कुछ कुछ जो सीन्स है फिल्म के अंदर उनका कोई सेंस नहीं बनता, लेकिन फिर भी वो आपको कंफ्यूज करने के लिए डाले गए ताकि आप कंफ्यूज हो जाओ कि भाई ये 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 कहाँ से आ गया, ये कहाँ से आ गया, ये कहाँ से आ गया। ये फिल्म 14 जून को तमिल और तेलुगु में रिलीज हुई थी और अब कुछ ही दिनों पहले ये फिल्म हिंदी में भी रिलीज हो चुकी है, नेटफ्लिक्स पर ही अवेलेबल है। तो आप इस फिल्म को देखिए ज़रूर, आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। एंडिंग काफ़ी बेहतरीन है, कुछ कुछ सीन्स काफ़ी अच्छे हैं, प्लॉट काफ़ी इंटरेस्टिंग रखा गया है, स्क्रीन प्ले अच्छा है, डायरेक्शन अच्छा है, एक्टिंग अच्छी है, ओवरऑल काफ़ी अच्छी फिल्म लगी मुझे ये। तो मैं दूंगा इस फिल्म को पाँच में से चार स्टार। बाकी एक मार्क्स मैंने इस फिल्म का इसलिए काटा क्योंकि मुझे लगा कि कुछ कुछ सीन इसमें एक्स्ट्रा डाले गए हैं लोगों को घुमाने के लिए, जिनका कहानी से कोई मतलब नहीं था। लेकिन जो बताया, जो सस्पेंस है, जो थ्रिल है, वो काफ़ी अच्छा है। हाँ, आप इस फिल्म को अपनी फैमिली के साथ भी देख सकते हैं। इस फिल्म के अंदर कोई भी गंदे सीन नहीं है, कोई भी उटपटांग चीज़ें नहीं है। और आपको तो पता ही है कि Vijay sethupathi एक मास एक्टर तो नहीं है, लेकिन एक क्लास एक्टर है। उनकी फिल्में बेशक ज़्यादा कमाई ना कर पाती हो, लेकिन उनकी फिल्मों का कॉन्सेप्ट, स्टोरी लाइन और जो यूनिकनेस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। तो अगर आपने ये फिल्म देख ली है तो मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।